Hello everyone and welcome back to anybodycanlearn Gk. तो आज हम लोग इस वीडियो के अंदर कंप्लीट एनालिसिस देखेंगे ड्रीम इलेवन IPL 2020 का, क्योंकि ये टूर्नामेंट कंप्लीट हो चुका है। और इस वीडियो में डिस्कस करेंगे हम लोग कि विनर कौन रहा है, वेन्यू क्या था, ऑरेंज कैप किसको मिली, पर्पल कैप किसको मिली, स्पॉन्सर कौन था, man of the match and man of the series, और इसके अलावा भी काफ़ी कुछ पॉइंट्स। और ये ऐसे पॉइंट हैं जो आपको अक्सर हर एक एग्जाम में पूछे जाएंगे। मतलब इस वीडियो में हम सारे फैक्ट डिस्कस करेंगे जो अपकमिंग एग्जाम के अंदर, चाहे वो बैंक का हो या एसएससी हो, स्टेट लेवल हो, पीसीएस हो, जिस किसी एग्जाम में पूछा जाएगा वो सारे ही फैक्ट मैं इस वीडियो में क्लियर करूंगा। तो ट्राई कीजिएगा कि आप लोग शुरू से लेकर एंड तक जुड़े रहें ताकि सारे पॉइंट आपको मैं इजीली बता पाऊँ। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट तो यही है भाई कि जो फाइनल हुआ था वो मुंबई इंडियंस और दिल्ली कैपिटल्स के बीच में हुआ था। कैप्टन थे इधर से रोहित शर्मा और इधर से श्रेयस अय्यर। और जो फाइनल हुआ था वो हुआ था Dubai international cricket stadium Dubai के अंदर। हालांकि ये पूरा जो टूर्नामेंट है वो यूएई के अंदर ही हुआ था, तीन स्टेडियम के अंदर। तो फाइनल के स्टैट ये रहे थे कि पहले बैटिंग की थी डीसी ने 156 किए थे और एमआई ने 157 की और 5 विकेट से ये मैच जीता। तो चैंपियन रही मुंबई इंडियंस 2020 2020 आईपीएल की। और ये 5 बार रह चुके हैं भाई, यानी कि पंजा इन्होंने मार दिया है। और जो सीज़न में जीते हैं ये 2009, 13, 15, 17, 19 और 20, यानी कि पहले इनका चल रहा था कि अल्टरनेट ईयर्स पे जीत रहे हैं, लेकिन इनका ये भी चीज़ जो है ब्रेक हो चुकी है कि अल्टरनेट ईयर्स पे नहीं, अब ये कंटिन्यूटी में भी जीते हैं। अब बात करते हैं कि ये पूरा जो टूर्नामेंट था ये 3 स्टेडियम के अंदर खेला गया। पहला था Dubai international cricket stadium in Dubai, जिसके अंदर फाइनल मैच हुआ। सेकंड शेख ज़ैयद क्रिकेट स्टेडियम जो अबू धाबी के अंदर है, और थर्ड है शारजहां क्रिकेट स्टेडियम जो कि शारजहां के अंदर है। यानी कि पूरा टूर्नामेंट इन 3 ग्राउंड पे हुआ, इन 3 स्टेडियम के अंदर हुआ। अब बात कर लेते हैं एक बार भाई पॉइंट्स टेबल की, कि पॉइंट्स टेबल पे क्या रहा कि टॉप 4 टीम जो है क्वालिफाई करती हैं। सबसे पहले पे रही एमआई, दूसरे पे दिल्ली कैपिटल, तीसरे पे एसआरएच यानी कि हैदराबाद की टीम, और फोर्थ पे आरसीबी रॉयल चैलेंजर बेंगलोर। बाकी भी आप लोग टीम देख सकते हैं कि जब 14 मैच कंप्लीट हुए तो पॉइंट्स टेबल किस तरह था। अब हम देख लेते हैं कि 2008 से स्टार्ट हुआ था और आज तक कौन-कौन सा इसका चैंपियन रहा है। कई बार एग्जाम में ये भी पूछ लेते हैं कि कौन-कौन इसका रहा है चैंपियन किस साल में। तो 2008 में राजस्थान रॉयल्स और 2009 में डेक्कन चार्जर्स। तो भाई 2009 के अंदर जो टूर्नामेंट हुआ था, बाकी सभी तो इंडिया के अंदर हुए थे, 2009 और अब की साल का 2020, ये दो टूर्नामेंट थे जो इंडिया से बाहर हुए थे। ये हुआ था साउथ अफ्रीका में, याद रखना जो सेकंड एडिशन था 2009 के अंदर। क्यों हुआ था?
ये उस टाइम पे भाई इंडिया के अंदर इलेक्शन होने थे लोकसभा के, इस वजह से ये जो था साउथ अफ्रीका में हुआ था और अब की बार कोविड करके उधर हुआ है यूएई के अंदर। बाकी इसके अलावा 2008 का हो, 10, 11, 12, मतलब कि 2019 तक सभी एडिशन जो है इसके भारत के अंदर हुए हैं, इंडिया में हुए हैं। लेकिन दो हुए हैं, एक 2009 वाला। हालांकि अभी जो बैंक का क्लर्क्स का मेन हुआ था उसमें पूछ लिया था कि 2009 के अंदर जो एडिशन हुआ था वो कौन सा बाहर हुआ था, यानी कि जो इंडिया से बाहर हुआ था पहला तो वो कौन सा था, तो 2009 वाला था, अभी साउथ अफ्रीका में हुआ था। ये क्वेश्चन हालांकि अभी पूछा गया था, यानी कि अभी ये सेकंड एडिशन था कि इंडिया से बाहर ये टूर्नामेंट खेला गया। बाकी विनर आपके सामने ही है, आप चाहें तो उसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। चलिए moving on to the next, क्योंकि देखा जाए तो मुंबई 5 बार जीत चुकी है भाई, चेन्नई 1 2 3 बार चेन्नई जीत चुकी है, 2 बार कोलकाता जीत चुकी है, बाकी single single time Rajasthan Royal, Deccan Chargers और हैदराबाद जीते हैं। अब बात करते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑरेंज कैप किसको मिली की बार। तो ऑरेंज कैप मिली है भाई के एल राहुल को, जो किंग्स इलेवन पंजाब के लिए खेलते हैं, यानी कि उन्होंने पूरे टूर्नामेंट के अंदर 670 रन मारे। उसके बाद सेकंड नंबर है Shikhar Dhawan, third one is David Warner, चौथे पे हैं श्रेयस अय्यर और पांचवें पे हैं क्विंटन डी कॉक। अब देखने वाली मज़ेदार बात यह भी है भाई कि टॉप 5 के अंदर 3 जो हैं वो इंडियन बैट्समैन हैं। और अगर अब तक आपने मुझे फॉलो नहीं किया अब तक तो रेड बटन पे क्लिक करके फटाफट से सब्सक्राइब कीजिए और इसकी पीडीएफ आपको मिलेगी टेलीग्राम के ऊपर, ये भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां जाकर मुझे टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। और इनकेस आपको कोई भी क्वेरी है तो आप लोग मुझे Facebook पे लिखिएगा, मैं आप लोगों को लिंक उसका भी डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। अब बात करते हैं भाई हम पर्पल कैप की, यानी कि पर्पल कैप उसको मिलती है जो सबसे ज़्यादा विकेट लेता है एक सीज़न के अंदर। तो अब की बार ये मिली है कागिसो राबाडा को, जिन्होंने 30 विकेट लिए हैं पूरे टूर्नामेंट के अंदर। दूसरे नंबर पर है जसप्रीत बुमराह, थर्ड पे है ट्रेंट बोल्ट। बाकी लिस्ट आप लोग देख ही रहे हैं आपके सामने है। तो इस तरह से 30 विकेट लेकर भाई पर्पल कैप जिसको मिलेगी वो है कागिसो रबाडा। हालांकि ये साउथ अफ्रीका के लिए खेलते हैं और दिल्ली कैपिटल्स के लिए खेलते हैं अगर मैं आईपीएल की बात करूं। उसके बाद हम कुछ फैक्ट्स जान लेते हैं भाई, इनके अलावा भी एग्जाम में क्या-क्या पूछा जा सकता है। सबसे पहले तो मोस्ट इंपॉर्टेंट कि emerging player of the season कौन रहा, तो ये रहे देवदत्त पडिक्कल। ये आरसीबी के लिए खेलते थे भाई, रॉयल चैलेंजर बेंगलोर के लिए ओपनर बल्लेबाज थे। तो देवदत्त पडिक्कल जो हैं वो emerging player of the season, most important है ये। उसके बाद अगर मैन ऑफ द मैच की बात करें तो भाई वो रहे हैं ट्रेंट बोल्ट, क्योंकि दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है कि फाइनल में मैन ऑफ द मैच कौन रहा और सीजन का मैन ऑफ द सीरीज़ कौन रहा। तो मैन ऑफ द सीरीज़ रहे हैं भाई, प्लेयर ऑफ द सीरीज़ ये रहे हैं जोफ्रा आर्चर। और सेकंड चीज़ ये है कि मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर भी रहे हैं 2020 के आईपीएल के, और इन्होंने इस टूर्नामेंट के अंदर 20 विकेट लिए। दो ही चीज़ याद रखनी है आपको कि player of the series Jofra Archer और मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर।
उसके बाद है सबसे ज़्यादा छक्के किसने मारे इस आईपीएल टूर्नामेंट के अंदर, तो वो है भाई मुंबई इंडियंस के ईशान किशन, ये भी इंपॉर्टेंट है। अब एक बार के लिए पूरी हम स्टैट देख लेते हैं कि हुआ क्या है पूरे टूर्नामेंट के अंदर और किसको कितनी प्राइज मनी मिली है। एमर्जिंग प्लेयर मैं आपको बता चुका हूँ देवदत्त पडिक्कल रहे हैं, most valuable player Jofra Archer. और अगर फेयर प्ले अवार्ड की बात करें, फेयर प्ले का मतलब है कि कौन गेम स्पिरिट से खेला, मतलब कि किस तरह से गेम भावना दिखाई, लड़ाई वड़ाई नहीं की, ज़्यादा एग्रेशन नहीं दिखाया, तो उसमें भी टॉप किया भाई मुंबई इंडियंस ने। उसके बाद है game changer of the season, ये के एल राहुल को मिला है भाई। उसके बाद सुपर स्ट्राइकर, इनके स्ट्राइक रेट किसका ज़्यादा रहा है पूरे सीजन में, तो ये है कायरन पोलार्ड। सबसे अच्छा सिक्सेस के बारे में बात कर चुका हूँ, ईशान किशन ने किए, और power player of the season रहे हैं ट्रेंट बोल्ट। अब purple cap winner Kagiso Rabada, orange cap winner K L Rahul, इन सभी को जो है दस दस लाख रुपए मिले हैं भाई। अब मेन बात है कि विनिंग प्राइस कई बार पूछ लेते हैं एग्जाम में कि क्या रहा है, तो विनर रहे हैं मुंबई इंडियंस, इनको मिले हैं फर्स्ट रैंक पे आने के बीस करोड़ रुपए। रनर्स अप को मिले हैं बारह पॉइंट पाँच करोड़। और जो दो टीम अलग क्वालिफाई की थी जो हार गई थी, सनराइजर्स हैदराबाद, इसको पौने नौ करोड़ यानी कि आठ पॉइंट पचहत्तर करोड़, और सेकंड वन इज़ बेंगलोर, इसको भी आठ पॉइंट पचहत्तर। तो आपने इस तरह से प्राइस मनी भी देख ली और एक तरह से पूरा स्टैट भी देख लिया कि किस तरह से पूरे सीजन के अंदर क्या स्टैट रहा है, और आपको इन्हीं में से क्वेश्चन देखने को मिलेगा भाई, ये भी ध्यान रखना बात आप। इसका स्क्रीनशॉट आप लोग चाहें तो ले सकते हैं। और एक लास्ट एक इंपॉर्टेंट ये डिस्कस कर लेते हैं कि सबसे लंबे छक्के, बिगेस्ट सिक्सेस किसने मारे, तो सबसे लंबा था भाई निकोलस पूरन का 106 मीटर का छक्का। ये किंग्स इलेवन पंजाब के लिए खेलते हैं, और वैसे अगर मैं बात करूँ नेशनैलिटी तो ये वेस्ट इंडीज़ के लिए खेलते हैं भाई। बाकी सीरीज़ जो है आपके सामने ही है। तो ये था भाई कुछ एनालिसिस जो कि आपको आईपीएल के मैचेस का आपको आने वाले एग्जाम्स में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और शेयर भी करें भाई, अगर ताकि और लोग भी हमारे साथ जुड़ पाएँ, क्योंकि अगर आपको अच्छा लग रहा है तो शेयर करना चाहिए भाई, और पहली बार आए तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा। तो चलिए, thank you, thanks for watching. जल्दी मिलेंगे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।